बेटा मर गया, बेटा देगा सरकार हमरा देगा? आप ही लोग बताइए देगा? अब हम लोग का वो का देगा? हमको वही पोसता पालता था, हमारा देह में दर्द, गोर से लंगर
मैं उसे क्लास में ड्यूटी के मेरे को बहुत अफसोस आ रहा है।
एक दिन खातिर, एक रात खातिर अइनी अइनी घर दुआर अपन देख के अइनी, कहनी कि हम फिर हम शादी रहे तो आएम घर दुआर बनाए।
सारण के लाल सी आर पी एफ के जवान कश्मीर में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में शहीद हो गए। घटना की जानकारी होने के बाद परिजनों व आसपास के लोगों में एक तरफ जहां शोक की लहर दौड़ गई, तो दूसरी तरफ देश के सेवा के दौरान आतंकियों से लोहा लेने के दौरान शहीद होने पर परिवार वाले को गर्व भी है। कश्मीर में हुए आतंकियों से मुठभेड़ में दो जवान के शहीद होने के साथ ही कुछ जवानों के घायल होने की सूचना है, जिसमें एक जवान CHAPRA जिले के नगरा प्रखंड क्षेत्र के मखसूसपुर निवासी मोहम्मद नजबुद्दीन के तैंतीस वर्षीय पुत्र असगर अली है। शहीद असगर दो हज़ार ग्यारह में बतौर कांस्टेबल बहाल हुए थे और जम्मू कश्मीर में छह वर्ष रहने के बाद उनकी पोस्टिंग दिल्ली में हुई थी। कुछ माह पहले उन्हें आपात स्थिति में कश्मीर में तैनात किया गया था। गांव में शहीद होने की सूचना पर सभी लोग एकत्रित हुए हैं और उनकी अंतिम दर्शन का इंतजार में है। वहीं परिजनों ने बताया कि देर रात तक पार्थिव शरीर आने की संभावना है।
पाँच बजे
क्या सूचना मिली थी?
सूचना मिली है कि भाई का तबीयत ख़राब है और हॉस्पिटल में लेके गए हैं लोग कंपनी वाले। उसके बाद दस मिनट के बाद फिर मैं फ़ोन किया हूँ अपने भाई के पास। मेरे भाई सी आर पी एफ में है और भाई अभी वो असम में पोस्टेड है। तो बोले हैं कि छोटा वाला भाई का मुंह से ब्लोडिंग हो रहा है, ठीक है। तो हमको लगा कहीं पहाड़ वहाड़ से गिर गया होगा। फिर हम कॉल किए हैं तो मालूम चला है कि वो एक्सपायर कर गया। उसके बाद उसके वाइफ के पास फ़ोन आया है कमांडेंट का, लेकिन बताया नहीं है। उनके ससुर के पास फ़ोन आया तो बताया गया है कि वो नहीं है अभी।
नहीं यहाँ से बोल के गरम है। एक दिन खातिर, एक रात खातिर अइनी अइनी घर दुआर अपन देख के अइनी, कहनी कि हम फिर हम शादी रहे तो आएम घर दुआर बनाए। हाँ, कुछ ना कर गइनी। ये बा उनकर बच्चा के बा उनकर हिफाजत चाहिए, नौकरी वोकरी दे दी चाहिए बच्चा सन के। देश के अथी में अथी भल बनी तो उनके देश के कोनो चीज चाहिए।
क्या नाम बराबर?
नाजरून बेगम।
खाए वाला आए। हम लोग के तो रोजी रोजगार वही है आए। और दादे परदादे हमरा सब मिलिट्री में रहा आए थी, उसी में देश में गया। हमरा नौकरी चाहिए बाल बच्चा के लिए आए, उसको नहीं है तो उसको भतीजा का होना चाहिए आए आए। उम्र न देखो, उसको साल भर कम रहे तो लो हमरा, जब मारा है तो देश में ये भी जाओ, जब जाओ तो सब लोग जाओ हमारा देश में। हम लोग गरीब आदमी है, कमा कर खाने वाले हैं, और देश में हमारा दादा परदादा गया है, हम लोग को हमारा कोई साधन नहीं है आए, कमा कर खाने वाला है। जब सरकार वो देश में गया तो और देश में और ख़त्म हो जाओ।
आप क्या मांग क्या करेंगे सर?
मार हमारा नौकरी चाहिए,
क्या नाम है आपका?
नजाबुद्दीन।
मैं उसे क्लासमेट हूँ, ठीक है ना। अब मेरे को बहुत अफसोस आ रहा है।
थोड़ा साफ बोलिए साहब।
अच्छा, और पढ़ने में बहुत अच्छा था वो, ठीक है ना, बहुत अच्छा। हमेशा वो जब भी पढ़ा है बहुत लगन से पढ़ा है। आज सुन के मेरे को बहुत आश्चर्य हुआ कि वो देश के लिए गर्व था और देश के लिए वो जान बिछाड़ करके वो चला गया। मैं सरकार से ये दरख्वास्त करता हूँ कि उसका फैमिली जो भी है, उसका लड़का का या उसका फैमिली का कोई भी जॉब दे, ठीक है ना, क्योंकि वो भी निर्भर है अपने पर और अभी तक वो घर भी नहीं बनाया है। मैं यही सरकार से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि उस पर उसके फैमिली में किसी को जॉब दे।
कि D N D news के माध्यम से अब आप पल पल की खबरों से रहेंगे अपडेट। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर ले और वीडियो अच्छा लगने पर लाइक और शेयर जरूर करें।